वहान आपने किशी भी राज से लिया हो लेकिन बीच नमबर प्लेट लगा करके आप उसे पूरे देश में चला सकते हैं अभी तक आप जानते हैं कि आप वहान का पंजीकन जिस राज से कराते थे वहां के राज का कोड वहान को मिलता था और यह नमबर उस राज को दिखाता था लेकिन बीच नमबर प्लेट को लगा करके आप पूरे भारत में अपने वहान को ले जा सकते हैं और यह नमबर पूरे भारत में भी मान है तो आखिर बीच शीरीज प्लेट क्या है इस सीरीज वाली गारियों के नंबर प्लेट 21, 22, 23 से उनकों के साथ चलू होते हैं जो ये दिखाते हैं कि गारी का कब और किस साल पंजी करण हुआ है इस में राज्यों के कोड के बजाए बीच लिखा होता है जो पूरे भारत में मान हैं भारत के शड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्राले ने साल 2021 में गैर परिवहन वाहिनों के लिए नई लांच की गई बीच सीरीज या भारत सीरीज नंबर प्लेट के तहद वाहिनों का पंजी करण शुरू किया था जिसका उद्देश बीच सीरीज नंबर के अंतरकत अन्य राज्यों में काम करने वाले करमचारियों को लाभ देना है और इसके तहट वाहिनों के लिए भारत सीरीज नंबर या बीच सीरीज नंबर लेने के लिए सरते भी अधिक सरल की गई है वाहन मालिक के यदि चार राजियों से अधिक जगे पर कार्याले हैं तो शरकारी या प्राइबेर करमचारी या ब्याबारी भारत सीरीज का वाहन पंजीय नंबर ले सकते हैं केंद्रिय परिवहन मंत्राले के वाहन पोर्टल पर ये शुविधा आनलाइन दी गई है इसके तहट कार्याले के प्रमारी दस्तावेजों और तैसुल के साथ आवेदन करने से भारत सीरीज का नंबर मिलता है अगर हम देखें तो हम पाते हैं कि भारत सीरीज के नंबर प्लेट का सीधा फाइदा आशे लोगों को मिलेगा जिनका ट्रांसपर किसी अन्राज में होता रहता है ऐसे अगर आप सिर्फ एक बार बीजच सीरीज का नंबर और इशे सन करवा लेगे तो उन्हें दूसरे राज्यों में इशे पदलने के आवशक्ता नहीं पड़ती है हाला कि पहले सरकार ने इसे सेना के करमचारी और अधिकारियों के लिए जारी किया था लेकिन अब इसका दाइरा बहा दिया गया और ये नंबर प्लेट अप पूरे देश के लिए जारी होने लगा है और खास तोर पर उन लोगों के लिए जिन्हें अलग अलग राज्यों में नोकरी में तबादले का शामना करना पड़ता है अगर हम देखें तो केंदर सरकार और राज्य सरकार करमचारी, शरकारी और प्राइबेट बैंक, सेना के, रच्छा और प्रसास्निंग सेवा के अधिकारी और करमचारी बीयच शीरीज के लिए आवेदन कर सकते हैं इसके साथ ही निजी कमपनियों के ऐसे अधिकारी और करमचारी जो चार से अधिक राज्य और अथवा केंदर सरकारी प्रदेशों के कारेले में काम करते हैं और ऐसे लोगों को हर दो तीन शाल में एक राज्य से दूसरे राज्य में जाना पड़ता है इसे हर बार उन्हें नए नमबर खईदा मुस्किल हो जाता है और इसे खत्म करने के लिए बीयच शीरीज नमबर प्रेट को पेस किया गया है जिसके लिए हर बार मालिक को दूसरे राज में जाने पर नए पंजी करन के आवशक्ता नहीं होगी शामान रूप से अगर हम देखें तो वाहन का पंजीन कराने पर एक साथ पंद्रा वर्स का टेक्स लिया जाता है लेकिन बीयच शीरीज में ये दो-दो साल के अंतराल पर किस्तों में जमा किया जा सकता है पुराने वाहन पर बीयच शीरीज नंबर लेने पर उश शमय के वाहन की लागत के अनुसार टेक्स निर्धारित होता है और ये टेक्स भी दो-दो वर्स के अंतर पर जमा किया जा सकता है अगर हम देखें तो इससे पहले मोटर वहिकल एट 1988 की धारा 47 के नुसार मालिकों को केवल 12 महिने के लिए अपने वाहन किसी दूसरे राज में जहां पर उनके वाहन का पंजी करन नहीं हुआ है वहां पर रहने के अनुमत मिलती थी इस अवध के बाद वाहन का पंजी करन उन्हें नए राज में कराना पड़ता था हाला कि अब बीच सीरीज के साथ वाहन माली पूरे देश में कहीं भी घूम सकते हैं और ये नंबर प्लेट पूरे देश में माने रहेगी आखिर बीच सीरीज नंबर प्लेट के लिए क्या किया जाए अगर हम देखें तो हम पाते हैं कि बीच सीरीज नंबर प्लेट लेने के लिए आवेदा को आन लाइन अप्लाई करना पड़ता है वाहन पोर्टल के माध्यम से खरीद के समय डीलर दौरा वाहिनों को आनलाइन पंजीकर किया जा सकता है और रजिस्टेशन की प्रिक्रिया पूरी होने के बाद वाहन मालिक को बीच सीरीज का नंबर प्लेट मिल जाता है इसके रावा आविदन करने के लिए सबसे पहले शाड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय वाहन पोर्टल पर लागिन किया जाता है इस काम को डीलर लेबल पर भी नए वाहन को खरीतने समय किया जा सकता है लेकिन इसके लिए डीलर को वाहन मालिक की ओर से वाइन पोर्टल पर उपलत 20 नमबर का फारम भरना पड़ता है अईशे में अगर हम देखें तो बीच शीरीज का नमबर अईशे करमचारियों को जिन्हें ट्रांसपर के दौरान एक राज से दूसरे राज में जाना पड़ता है उन लोगों की शुविधा के लिए चालू किया गया है और बीच शीरीज के दौरान उन्हें बार बार भाग दौर करने से भी चुटी मिल जाती है